नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, अच्छी खासी पढ़ाई कर रहे होंगे। कल आपका केमिस्ट्री का पेपर है और केमिस्ट्री की अच्छी सी तैयारी चल रही होगी। मैंने मेरी तरफ से फुल एफर्ट लगाया आपके केमिस्ट्री की प्रिपरेशन में, पूरा मेरी तरफ से मैंने फुल सहयोग किया और इससे आपको काफ़ी कुछ कॉन्फिडेंस भी आया होगा। साथियों, आप लोगों ने अपनी तरफ से फुल मेहनत करी, अब परिणाम ईश्वर के हाथ में है। अपनी तरफ से हमने फुल मेहनत करी और कल जो पेपर है ज़्यादा टेंशन ना ले, आज उसी आप टेंशन ना ले, इसीलिए ये छोटा सा एक वीडियो आपके लिए जो थॉमस अल्वा एडिसन ने कहा था, उनका जो कोटेशन था क्या था, tomorrow is my exam, tomorrow is my exam but I don't care because a, ये चीज़ कहते रहते हैं। Single sheet of paper, single sheet of paper can not decide my future. हर इंसान की, हर विद्यार्थी की अलग-अलग परिस्थितियाँ होती हैं, हर एक के पारिवारिक मापदंड अलग-अलग होते हैं, हर एक के टीचर्स अलग-अलग होते हैं, हर एक की पढ़ाई का जो बैकग्राउंड अलग-अलग होता है, तो कभी किसी की होड़ ना करे। थॉमस अल्वा एडिसन भी अपने जीवन में कई बार फेल हुए, लेकिन फिर भी ये एक सफल व्यक्ति बने, क्योंकि हर फेल्योर से कुछ ना कुछ सीखते थे। कई बार फेल होने के बाद भी इन्होंने कई आविष्कार किए, कई आविष्कार किए, इनके हाथों से कई आविष्कार हुए हैं और ये एक सफल बिजनेसमैन भी रहे हैं और सफल साइंटिस्ट भी रहे हैं। तो लाइफ में टेंशन नहीं लेने का। Single sheet of paper can not decide my future, इन इस चीज़ को याद रखना लाइफ में हमेशा। तो आप लाइफ में कुछ भी कर जाओगे, लेकिन बस मेहनत हमेशा करनी पड़ेगी। तो आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से आप जो है अपना पेपर दे के आए, एक भी क्वेश्चन ना छोड़े एग्जाम में, सभी क्वेश्चन जो है अटेंड करके आए, समय पर पहुँचे एग्जाम में। चलिए, आप सभी को मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक, कांग्रेचुलेशन, सभी को गुड लक। ओके, तुम किताबों के सामने झुक जाओ, ये तुम्हारे सामने दुनिया झुका देगी। इस चीज़ को ध्यान रखना लाइफ में। बस तुम किताबों के सामने झुक जाओ, ये तुम्हारे सामने दुनिया झुका देगी। भैया एलन मस्क ने पढ़ पढ़ के स्पेस एक्स बना लिया है, और रॉकेट जो भी हैं अंतरिक्ष में भेज दिए हैं, कई सारे रिसर्च किए पढ़ पढ़ के गूगल से। तो आप भी कुछ ना कुछ करोगे ही सही। तो आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, कांग्रेचुलेशन, और समय पर पहुँचे एग्ज़ाम देने के लिए। और क्या कहना आपको, बस यही चीज़ कहना थी आपको, टेंशन नहीं लेना है, पूरा पेपर पूरे समय पर एग्ज़ाम में रुकना है और नींद निकाले। अभी जो है ऐसा नहीं कि पूरी रात भर आप जागते रहें, नींद ज़रूर निकाल के जाएं और सवेरे ज़्यादा मोबाइल ना देखें, जो भी आपने जो पढ़ रखा है उसका रिवाइज़ करके जाएं और एग्ज़ाम से एक घंटे पहले रिलैक्स रखें माइंड को, ना ज़्यादा इधर उधर चर्चा करें, ना दोस्तों से बातचीत, इतना जितना ज़्यादा बातचीत बातचीत नहीं करना है। एग्ज़ाम के बाद जितना हो उतना डिस्कस करना, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए साथियों, गुड लक, शुभ रात्रि, बेस्ट ऑफ लक, आपका पेपर अच्छा जाए, हमारी यही शुभकामनाएं।